नमस्कार, फाइटर समाचार में आपका स्वागत है। पेश आज 16 मार्च सुबह 6 बजे राजस्थान की खास खबरें। लोकसभा चुनाव 2024 की तारीखों का ऐलान चुनाव आयोग आज दोपहर तीन बजे करेगा। इसके साथ ही कुछ राज्यों में विधानसभा चुनाव की तारीखों का भी ऐलान किया जाएगा। ये विधानसभा चुनाव ओडिशा, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश और आंध्र प्रदेश में होंगे। चुनाव आयोग के सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर इसकी लाइव स्ट्रीमिंग की जाएगी। सूत्रों ने बताया कि लोकसभा चुनाव सात से आठ चरणों में हो सकते हैं। नवनियुक्त आयुक्तों के औपचारिक स्वागत के बाद पूर्ण आयोग यानी फुल कमीशन की मीटिंग शुरू हुई थी। यह बैठक लगभग 45 मिनट तक चली थी। 2019 में लोकसभा चुनाव सात चरणों में करवाए गए थे। पिछली बार 10 मार्च को चुनाव आयोग ने तारीखों का ऐलान किया था। भारतीय रिजर्व बैंक ने पेटीएम पेमेंट्स बैंक को बैन कर दिया है। आज पेटीएम पेमेंट्स बैंक यूजर कई सर्विस का लाभ नहीं उठा पाएंगे। कई पेटीएम यूजर पेटीएम की सर्विस को लेकर भी कंफ्यूज हैं, लेकिन पेटीएम यूजर आसानी से पेटीएम ऐप का इस्तेमाल कर सकते हैं। वह पेटीएम ऐप से credit card bill, mobile recharge जैसी सुविधाओं का लाभ उठा सकते हैं। पेटीएम क्यूआर कोड से लेकर साउंड बॉक्स और कार्ड मशीन के जरिए हो रहे पेमेंट में किसी भी तरह की कोई परेशानी नहीं होगी। यूजर इन सर्विस का लाभ आसानी से उठा सकते हैं, लेकिन user Paytm payments bank account में कोई भी ट्रांजैक्शन नहीं कर पाएगा। आसान भाषा में समझे को अगर पेटीएम पेमेंट्स बैंक में पैसे हैं तो यूजर उसे खर्च कर सकता है, पर कोई भी ट्रांजैक्शन पेटीएम पेमेंट्स बैंक में नहीं आएगी। यूपीआई और आईएमपीएस के जरिए कोई भी ट्रांजैक्शन पेटीएम पेमेंट्स बैंक में नहीं आएगा। पेटीएम फास्टैग को पोर्ट नहीं करवा सकता है। श्रीगंगानगर जिले के पदमपुर कस्बे में घर के आगे खड़ी महिला से सोने की चेन छीनकर ले जाने के मामले में पुलिस ने कार्रवाई करते हुए दो जनों को गिरफ्तार किया है। दोनों व्यक्ति पंजाब के रहने वाले हैं। इनसे पूछताछ की जा रही है। दोनों की शिनाख्ती परेड करवाई जाएगी। थाना प्रभारी सुरेंद्र राणा ने बताया कि गत तीन मार्च की दोपहर को चेन छीनने की घटना कस्बे के वार्ड नंबर 12 में हुई थी। रीना चुग नामक महिला अपने घर के बाहर खड़ी थी, तभी दो व्यक्ति बाइक पर सवार होकर आए और रीना चुग के गले से सोने की चेन छीनी और फरार हो गए। पुलिस ने घटनास्थल के आसपास गलियों में लगे सीसीटीवी कैमरों की फुटेज को खंगाला और पंजाब के बठिंडा निवासी राजेंद्र उर्फ राजा और फजिल्का के गांव बकेनवाला निवासी निर्मल सिंह को गिरफ्तार किया गया। इनसे पूछताछ की जा रही है। इलेक्टोरल बॉन्ड मामले में सुप्रीम कोर्ट ने स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को नोटिस जारी कर पूछा है कि बॉन्ड नंबरों का खुलासा क्यों नहीं किया, बैंक ने यूनिक कोड नंबर क्यों नहीं बताया और पूरा डेटा क्यों नहीं जारी किया। अदालत ने एसबीआई को बॉन्ड नंबर का खुलासा करने का आदेश देते हुए कहा है कि सील कवर में रखा गया डेटा चुनाव आयोग को दे, इसे अपलोड करना है। कोर्ट ने कहा कि ईसी में अपलोड करने के लिए डेटा जरूरी है। मामले में अगली सुनवाई 18 मार्च को होगी। सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर चुनाव आयोग ने 2019 से अब तक के चुनावी बॉन्ड के जरिए राजनीतिक दलों को 12,000 करोड़ रुपए से अधिक दान में दिए हैं। चुनाव आयोग ने एसबीआई से प्राप्त आंकड़े गुरुवार को अपनी वेबसाइट पर गुरुवार को ही सार्वजनिक कर दिए थे। जोधपुर शहर के नजदीक औसिया कस्बे में तीन वर्ष पूर्व 12 वर्ष की नाबालिग बच्ची के साथ दुष्कर्म के तीन आरोपियों को कोर्ट ने आजीवन कारावास की सजा सुनाई। कोर्ट ने आरोपी की सभी दलीलों को दरकिनार कर दिया। सितंबर 2021 को औसिया थाने में पीड़िता के पिता ने दी रिपोर्ट में बताया कि रात में पत्नी और बच्ची के साथ घर पर सो रहा था। सुबह जागने पर पुत्री गायब मिली। पता करने पर जानकारी मिली कि चार आरोपियों ने उसकी पुत्री का अपहरण कर लिया है। पुलिस ने त्वरित कार्रवाई करते हुए नाबालिग को दस्तयाब कर आरोपियों को गिरफ्तार किया। पुलिस ने आरोपियों के खिलाफ कोर्ट में चालान पेश किया। विचारण के दौरान एक आरोपी की मृत्यु हो गई। पीठासीन अधिकारी अनिल आर्य ने अभियोजन के पंद्रह गवाहों और तिरालीस दस्तावेजी साक्ष्य के आधार पर आरोपियों को दोषी करार देते हुए शेष प्राकृतिक जीवन काल तक जेल में रहने की सजा सुनाई। आरोपियों पर नब्बे हजार का अर्थदंड भी लगाया। किसान आंदोलन के दौरान 21 फरवरी को खनौरी बॉर्डर पर गोली लगने से हुई युवा किसान शुभकरण की मौत के बाद किसान नेता ने अस्थियां एकत्रित की। संयुक्त किसान मोर्चा और किसान मजदूर मोर्चा के किसान नेता बठिंडा के गांव बल्लों पहुंचे। यहां युवा किसान शुभकरण सिंह के अस्थियां कलश एकत्रित की। इस मौके पर किसान नेता जगजीत सिंह डल्लेवाल और सरवण सिंह पंधेर समेत अन्य किसान नेता भी शामिल रहे। किसानों ने ऐलान किया कि 16 मार्च को किसान शुभकरण की अस्थियां लेकर शंभू बॉर्डर पहुंचेंगे। यहां से कलश यात्रा निकालते हुए लांडरा, मोहाली, सकेतड़ी, पंचकुला पहुंचेंगे। या यात्री ठहराव होगा। उसके बाद 17 या 18 मार्च को पंचकुला, दो दिन यमुना नगर, कुरुक्षेत्र, करनाल, कैथल और फिर तीन दिन अंबाला जिले में कलश यात्रा निकलेगी। अमृतसर के हकीमा गेट पुलिस स्टेशन के बाहर ही एक युवक की गोली मारकर हत्या कर दी गई। युवक का तीन महीने पहले अपहरण हुआ था और तब पुलिस ने ट्रेस करके फिरौती लौटा दी थी। पुलिस के मुताबिक मृतक के दोस्तों के साथ आरोपियों की पुरानी रंजिश थी, उसे पुरानी रंजिश के चलते ही मारा गया है। सूत्रों के मुताबिक देर रात रामबाग निवासी बीनू अपने दो दोस्तों हरजीत और संजू के साथ गेट हकीमा इलाके में ट्रैवल कर रहा था, जहां बाइक सवार दो युवकों ने उसे गोली मार दी और उसकी मौत हो गई। मृतक बीनू की मां का कहना है कि तीन महीने पहले उसके बेटे का अपहरण कर लिया गया था, जिसके लिए उसने लौंगी नाम के युवक को तीन लाख रुपए की फिरौती दी थी। उन्होंने कहा कि बाद में ही डी डिवीजन की पुलिस ने उन्हें फिरौती की रकम लौटा दी। पुलिस ने आरोपियों की पहचान कर ली है, जल्दी ही उन्हें पकड़ लिया जाएगा। एसआई, ईओ और अन्य पदों की भर्तियों में डमी कैंडिडेट पकड़ में आने के बाद राजस्थान लोक सेवा आयोग अब परीक्षा आवेदन पत्र को अधिक सिक्योर और सुदृढ़ करने जा रही है।
इसके पीछे मंशा यही है कि पहले पायदान पर ही बैरियर लगाए जाएं ताकि डमी कैंडिडेट परीक्षा केंद्र के बाहर ही पकड़ में आ सके। इसके लिए परीक्षा आवेदन पत्र में फोटो और हस्ताक्षर आवेदन करने वाले अभ्यर्थी की हैंडराइटिंग का एक पीस भी फॉर्म में आए। हैंडराइटिंग के पीस का प्रारूप किस तरह का होगा और कैसे इसे लागू किया जा सकेगा, इस पर एक्सपर्ट से राय ली जा रही है। आयोग द्वारा ऑनलाइन परीक्षा आवेदन भराए जा रहे हैं। आवेदन में अभ्यर्थी का फोटो और साइन होने के बावजूद परीक्षाओं में डमी कैंडिडेट बैठ जाते हैं। आयोग अपनी किरकिरी को देखते हुए ही नई व्यवस्था पर काम कर रहा है। जयपुर में जॉब का झांसा देकर एक महिला से रेप करने का मामला सामने आया है। नशीला जूस पिलाकर आरोपी ने उसके साथ रेप किया। अश्लील वीडियो बनाकर ब्लैकमेल कर दुष्कर्म करता रहा। मालवीय नगर थाने में महिला ने दी रिपोर्ट में बताया कि 2023 में उसकी मुलाकात गुलाब चंद से हुई। आरोपी ने उसे जॉब लगाने का झांसा दिया। दिसंबर 2023 में जॉब दिलाने के बहाने उसने अपने घर ले गया। जूस में नशीला पदार्थ मिलाकर बेहोशी की हालत में रेप कर अश्लील वीडियो बना लिए। होश में आने पर विरोध करने पर अश्लील वीडियो दिखाकर चुप करवा दिया। वीडियो वायरल करने की धमकी देकर ब्लैकमेल कर रेप करने लगा। पुलिस से शिकायत करने के कहने पर आरोपी ने शादी करने का झांसा दिया। शादी का दबाव बनाने पर मारपीट की। पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। राजधानी जयपुर के माणक चौक इलाके में साइबर ठगों द्वारा एक व्यक्ति के बैंक खाते और क्रेडिट कार्ड अकाउंट से चार लाख रुपए की ऑनलाइन ठगी करने का मामला सामने आया है। इस संबंध में पीड़ित चेलों का चौक जलेब चौक निवासी दिलीप कुमार सिंधी ने थाने में रिपोर्ट दर्ज करवाई कि साइबर ठगों ने उनको बातों में उलझाकर खाते की जानकारी हासिल की और उसके बाद उनके खाते से बार बार ट्रांजैक्शन करके बैंक खाते और क्रेडिट कार्ड अकाउंट से चार लाख रुपए की ऑनलाइन ठगी कर ली। पुलिस ने रिपोर्ट कर कॉल डिटेल व ट्रांजैक्शन डिटेल के आधार पर मामले की जांच शुरू कर दी है। पंजाब पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है। पुलिस ने गुरप्रीत लहम्बर और जस्सा नूरवाला गैंग के दो सहयोगियों को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार आरोपियों की पहचान जगदीप सिंह उर्फ रिंकू और बलविंदर सिंह उर्फ बब्बू के रूप में हुई है। यह गिरोह कई जघन्य अपराधों में संलिप्त रहा है, जिसमें हत्या, हत्या की कोशिश, अपहरण और वसूली शामिल है। यह गिरोह लुधियाना, जगराओं, मोगा, बठिंडा और संगरूर में सक्रिय रहा है। बता दें कि आरोपी रिंकू के खिलाफ मोगा में हत्या की कोशिश के मामले में केस दर्ज करवाया जा चुका है। आरोपी बब्बू ने बीते दिनों निलोना में एसटीएफ की टीम पर फायरिंग की थी, जिसके बाद से वो फरार था। जांच में सामने आया है कि फरार गैंगस्टर लहम्बर और नूरवाला के निर्देश पर इस गिरोह ने कई आपराधिक वारदातों को अंजाम दिया है। पुलिस ने इनके पास से दो पिस्तौल और दस कारतूस भी बरामद किए हैं।